हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे। और यहाँ पर अभी आपके दिमाग में कुछ प्रश्न भी होंगे जो चल रहे होंगे। और में भी सबसे बड़ा प्रश्न है जो बच्चे हमारे एग्जाम देकर आ चुके हैं, वो चाहे 6 टू 8 वाले हैं या फिर 9 टू 10 वाले हैं, कि आखिर हमारी कट ऑफ कैसे रहेगी, कितना जाएगी, कितने पर हम अपने आप को सेफ मानकर चल सकते हैं। वैसे इन चीज़ों का जो क्लियर पता चलता है वो तो जब हमारा रिजल्ट आता है फाइनल तो तभी हमारा पता चलता है। लेकिन जब हम चेक करते हैं और देखते हैं कि किसी बच्चे के, किसी स्टूडेंट्स के हमारे इतने मार्क्स तक बन रहे हैं, किसका कहाँ तक आपका स्कोर जा रहा है, उसी आधार पर एक अनुमानित कट ऑफ भी निकल कर आती है। जैसे आप सब भी सिर्फ यही पूछते हैं कि अनुमान कहाँ तक रहेगा, और मेरे से आप जैसे पूछते हैं और मैं आपको बताती भी हूँ कि वो हम रिजल्ट के बाद में ही इसका पता लगा सकते हैं। और आप सिर्फ एक ही बात पूछते हैं कि मैम सिर्फ एक बार एक अनुमान बता दीजिए कि इससे इस तक हम अपने आप को सेफ मानकर चल सकते हैं। तो उसी अनुमानित कट ऑफ को हम देखेंगे यहाँ पर हिंदी के लिए। जो बच्चे हमारे हैं जिन्होंने 6 टू 8, जो बच्चे हमारे 6 टू 8 वाले हैं या फिर जो हमारे 9 टू 10 वाले हैं, एक बार हम चेक कर लेते हैं कि आखिर कितना हमारा कट ऑफ हिंदी का जा सकता है। हम फीमेल में भी चेक करेंगे, मेल में भी एक बार देखेंगे कि कितने कट ऑफ तक हम इसको लेकर जा सकते हैं, कितने पर हम अपने आप को बिल्कुल एक सिक्योर मानकर चल सकते हैं, या कहीं पर जो ऊपर नीचे, देखो अगर मैं यहाँ पर बताऊं कि भाई कुछ कम ज़्यादा हो सकता है तो उसमें 2 या 3 नंबर का ही ऊपर नीचे होता है, उससे ज़्यादा का नहीं होता है। और स्कोर भी आपने देखा होगा पेपर के अकॉर्डिंग कि हमारे काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो 70 प्लस पर ही यहाँ पर आए हैं। तो एक अनुमान एक बार हम यहाँ पर बता देती हूँ मैं आपको कि कितना तक जा सकता है। अगर हम 6 टू 8 की बात करें सबसे पहले तो 60 पेपर का एक जब हमारा डिफिकल्टी लेवल जो होता है उसके आधार पर हम इसको एक बार अनुमान लगाते हैं, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर 6 टू 8 की बात करते हैं तो आप मानकर चलिएगा कि अगर हम जनरल की बात करते हैं तो आपका ये 75 से 80 तक जिन बच्चों के मार्क्स आए हैं वो सेफ जोन में है। और वहीं पर जब हम फीमेल पर जाते हैं तो हम नॉर्मली आपने देखा होगा कि जैसे फीमेल को एक आरक्षण के तौर पर या हम एससी का जो आरक्षण है, ओबीसी का जो आरक्षण, अगर उस चीज को हम आधार बनाकर यहाँ पर चले तो आप यहाँ पर देखोगे कि सीधा आप यहाँ पर जा सकते हो 62 से लेकर 62 से लेकर आप यहाँ पर लगभग लगभग 75 तक आप यहाँ पर मानकर चल सकते हैं। वैसे 75 भी यहाँ पर मैं आपको ज़्यादा ही बता रही हूँ, 75 से भी हम यहाँ पर कम ही रहेंगे क्योंकि इतना ज़्यादा शायद नहीं जाएगा। तो सिक्स टू सिक्सटी टू से लेकर 70 तक आप मानकर चलिएगा जो हमारी फीमेल कैंडिडेट होंगे उनके लिए। फिर जब हम ई डब्ल्यू एस में आएंगे तो यहाँ पर आप आ जाइएगा 75 से लेकर 70 तक। और यहाँ पर जब हम इसके फीमेल में जाते हैं तो यही आप इस पर आ सकते हैं 55 से लेकर 62 तक यहाँ पर आप मानकर चल सकते हैं जो हमारा ईडब्ल्यूएफ का फीमेल कैंडिडेट होंगे उनके लिए। फिर बात करते हैं यहाँ पर बीसी पर आकर, यहाँ पर आप मानकर चल सकते हैं। देखो आ, हमें इससे थोड़ा सा आप एक खुद से भी यहाँ से अनुमान लगा सकते हैं कि जब आपकी कट ऑफ आती है तो वही हर किसी में वो पाँच दस पाँच दस पाँच दस नंबर का जो अंतर होता है उसी के आधार पर हम एक अनुमान लगाकर इसको लेकर चलते हैं। जब हम अगर आप बीसी कैंडिडेट के तौर पर हैं तो आपको मैं यहाँ पर बताऊंगी कि आप यहाँ पर मान सकते हैं 60 से लेकर 65 तक, और जब हम फीमेल कैंडिडेट की बात करते हैं तो यहाँ पर आप मान सकते हैं 50 से लेकर आप यहाँ पर आपका 57 या 58 तक आप इसको लेकर चलिएगा। जब हम एससी कैंडिडेट के तौर पर देखते हैं तो आप यहाँ पर आ जाइएगा 50 से लेकर 60 तक, और यहाँ पर आप आ जाइएगा 45 से लेकर 45 से लेकर आप यहाँ पर 50 52 तक आप मानकर चल सकते हैं कि 52, 54 तक आपका यहाँ पर एससी कैंडिडेट में फीमेल के साथ में आप यहाँ पर जा सकते हैं। जब हम एसटी में आएंगे तो वो आपका 45 से आपका 50 50 तक आप लेकर चल सकते हैं, और एसटी फीमेल में आप जब यहाँ पर आएंगे तो आप इसको 40 से लेकर आप यहाँ पर 48 तक लेकर इसको आ सकते हैं। तो आपका जो यहाँ पर अगर हम कैटेगरी वाइज देखते हैं तो इतना आपका बनता है। लेकिन अगर हम पिछली बार का देखें और इस बार का थोड़ा सा भी कंपेयर करके देखते हैं तो इसी के लगभग लगभग पहले इससे भी थोड़ा सा कम पर ही वो रहा था, इससे ज़्यादा पर नहीं रहा था। और सारी चीज़ें यहीं से डिसाइड होती हैं कि एक बार अगर जनरल का आपको आइडिया लग जाता है तो बाकी काम उसी से कम पर लेकर चलते रहते हैं। और जैसे रिजर्वेशन को भी देखें तो काफ़ी रिजर्वेशन भी आपको मिलता है, उसी के आधार पर हम यहाँ पर इसको देख सकते हैं। बाकी स्टूडेंट्स के जैसे मार्क्स बने हैं, जैसा उनका एग्जाम गया है और जो आपकी आंसर की आई, अगर हम उस सबको भी आधार मानकर देखें, आंसर की में भी काफ़ी क्वेश्चंस आपके गलत भी आए हैं, लेकिन अगर उसका ओवरऑल उसको भी निकालते हैं और सिर्फ जो सही सही नंबर बने उसको भी अगर आधार माने तो इतना हमारा यहाँ पर बनता है। और इसी को ही आप यहाँ पर जब हम 9 टू 10 में लेकर चलते हैं तो आप यहाँ पर भी इसी वाली कट ऑफ के साथ में यहाँ पर अपने आप को देख सकते हैं कि इतने तक ही आपका 9 टू 10 का भी आपका जा सकता है। हो सकता है एक दो नंबर ऊपर नीचे, जैसे 76 से हम यहाँ पर 82 पर जा सकते हैं, यहाँ पर आप 62 से 72 पर जा सकते हैं, यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो 68 से आप 72 तक जा सकते हैं, यहाँ पर आप 58 से 64 तक जा सकते हैं, यहाँ पर आप 62 से 68 तक जा सकते हैं। फिर फीमेल की जब हम बात करते हैं तो 52 से 60 तक आप जा सकते हैं। एससी में यहाँ पर आप 52 से 60 तक जा सकते हैं। वही एससी फीमेल के साथ में आप यहाँ पर 46 से 54 तक आप यहाँ पर जा सकते हो। एसटी की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर मैं आपको 45 से 50 और 40 से 48 तक का ही रखना चाहूँगी, क्योंकि जहाँ तक अब तक इससे पहले भी अगर हम देखें, मतलब चीज़ों को देखते हैं तो कैटेगरी वाइज ज़्यादा अंतर आपका नहीं आता है। चाहे तो हम 6 टू 8 की बात कर लें या फिर हम यहाँ पर 9 टू 10 की बात कर लेते हैं। अभी हमारा एक एग्जाम ऐसे भी बचा हुआ है, उसको भी एक बार हम चेक करेंगे, देखेंगे और उसका डिफिकल्टी लेवल कैसा रहा है, बच्चों का जो एक्सपीरियंस रहा है उस एग्जाम्स को लेकर, उन सब चीज़ों के आधार पर ही आपके अनुमानित कट ऑफ बनती है। लेकिन लास्ट में मैं फिर से आपको ये कहना चाहूँगी, हो सकता है एक दो नंबर का कम या ज़्यादा आपका, एक दो परसेंट का कम या ज़्यादा आपका रह सकता है, लेकिन फिर भी अपने आप को आप इतने मार्क्स पर तो हम अपना सेफ मानकर चल ही सकते हैं कि यहाँ पर हम पूरी तरीके से सेफ हैं। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे कि किसी बच्चे के कितने मार्क्स बने हैं, कैटेगरी भी बताइएगा कि मैम हम इस कैटेगरी से हैं और इतना मार्क्स हमारा हिंदी में बन रहा है। तो जितने भी हमारे कैंडिडेट ऐसे जिन्होंने हिंदी का एग्जाम दिया होगा 6 टू 8 में या 9 टू 10 में, आपका मार्क्स कितना बन रहा है जो भी आपने चेक किया है उसके आधार पर, और आपकी कैटेगरी भी आप मुझे एक बार लिखकर ज़रूर बताइएगा, जिससे कि हम इसको और अच्छे तरीके से आपके सामने ला सकें। तो फिर मिलेंगे बच्चों, अ, 11 टू 12 की कट ऑफ के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद।